हेलो एवरीवन, तो आज की वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं बी ए थर्ड ईयर जो 5th semester english literature है, पेपर फर्स्ट है, जिसका टाइटल है classical literature and history of english literature. इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट Long question हम वीडियो में, इस वीडियो में कवर करेंगे। इससे पहली वाली वीडियो में मैंने तीन क्वेश्चंस करवा चुकी हूँ, वो भी बहुत ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे, आने की चांसेस है उनकी लॉन्ग क्वेश्चन में, ठीक है। तो ये बाकी यूनिट्स जो हैं इस सिलेबस की वो मैं पहले ही करा चुकी हूँ, तो आप लोग, अ, Playlist जाके देख लीजिएगा, उसकी लिंक, अ, डिस्क्रिप्शन में है, टॉपिक वाइज इनको करवाया है, है ना, तो वो ज़रूर देख लीजिएगा। और ये जो क्वेश्चंस हैं ना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये आए हुए क्वेश्चन है पहले के एग्ज़ाम में, जो भी एग्ज़ाम हुए हैं पहले के, पहले के जो एग्ज़ाम हुए हैं। नेक्स्ट है हमारा जो ये क्वेश्चन है, इसके तीन क्वेश्चन ओडिपस वा-, इस वीडियो में ओडिपस वाले क्वेश्चन करवाऊंगे, और जोकास्ता का करेक्टर स्केच, ओडिपस का करेक्टर स्केच और ओडिपस का ट्रेजेडी के रूप में क्या रोल रहा है ओडिपस रेक्स में, वो, वो वाला क्वेश्चन है। ये तीन क्वेश्चन आज की वीडियो में हम कवर करेंगे, और बाकी जो पहले वीडियो कम जो तीन क्वेश्चन करवाए हैं उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वो वाली वीडियो ज़रूर देख लें। तो देख लेते हैं हम अपने क्वेश्चन। क्वेश्चन है write the character sketch of Jocasta in Oedipus Rex. Oedipus Rex जो है हमारा, उसमें जो जोकास्ता का करेक्टर है, ठीक है, जोकास्ता जो लेडी हैं, वाइफ हैं, रानी है हम थेबस सिटी की, उनका करेक्टर लिखना है इसमें, ठीक है, करेक्टर स्केच। तो अब हम देख लेते हैं इसका answer. Jocasta is a complex character. Complex मतलब होता है जटिल करेक्टर, जल-, जटिल चरित्र हैं। In the ancient Greek tragedy, जो ट्रेजेडी मतलब होता है दुख कहानी, दुखी कहानी, ओडिपस रेक्स, ओडिपस रेक्स जो दुखी कहानी है उसका एक, उम, कॉम्प्लेक्स करेक्टर है, अ, जोकास्ता जो है। बाई सोफोकल्स, जो ओडिपस रेक्स, अ, हमारी ट्रेजेडी है वो किसके द्वारा लिखी गई है, सोफोकल्स के द्वारा, ठीक है। Jocasta is the queen of Thebes. Jocasta कौन है, वो क्वीन है, मतलब रानी है, कहाँ की, थेबस सिटी की। थेबस एक सिटी है, सारी जो स्टोरी है ये थेबस सिटी के ही बारे में है, ठीक है। एंड वाइफ ऑफ ओडिपस, और किसकी पत्नी है, ओडिपस की बीवी है। She, she is the widow of Thebes former king Laius. जो ये विधवा हैं थेबस फॉर्मर किंग, मतलब जो लायस किंग थे पुराने, उनकी विधवा हैं, ठीक है ये। And married Oedipus when he saved the city from Sphinx. और जब लायस का मर्डर हो जाता है उसके बाद ये क्या करती हैं, ओडिपस जब राजा बनता है थेबस का, तो उस, उनसे शादी हो जाती है इनकी, ठीक है। क्योंकि ओडिपस राजा क्यों बनता है, क्योंकि ये स-, बचाता है सिटी को स्फिंक्स जो मॉन्स्टर था उससे, ठीक है। Jocasta is the sister of Creon, और ये सिस्टर हैं क्रियोन की सिस्टर हैं ये जोकास्ता, ठीक है।
Her character can be sketch in detail as follows. इनका करेक्टर स्केच किया गया है डिटेल में, ठीक है, नीचे साइड। तो देख लेते हैं अब हम इसमें हेडिंग्स हैं ये। क्वीनली प्रेसेंस, क्वीन की तरह इनका क्या रोल रहा है, ठीक है। क्वीनली प्रेसेंस मतलब उपस्थिति, ठीक है, क्वीन की तरह क्या उपस्थिति रही है इनकी इस स्टोरी में। Jocasta is the queen of Thebes. Jocasta कौन है? रानी है थेबस सिटी की। And her character reflect royal dignity, जो इनका एंड अथॉरिटी, जो इनका करेक्टर है वो रिफ्लेक्ट करता है, दर्शाता है किसको? डिग्निटी एंड अथॉरिटी को, रॉयल डिग्निटी एंड अथॉरिटी को, ठीक है, गरिमा और अधिकार को। She was married to king Laius, इन्होंने शादी की किंग लायस से। आफ्टर हिज डेथ, और किंग लायस की मृत्यु के बाद she married Thebes king Oedipus, जो बाद में थेबस किंग बने ओडिपस, फिर उनसे शादी कर ली। नेक्स्ट है हमारी हेडिंग ट्रेजिक इग्नोरेंस, दुग्ध अज्ञानता। Jocasta's character is defined by her tragic ignorance. Jocasta का करेक्टर किसकी तरह दर्शाया गया है? दुखद इग्नोरेंस मतलब अज्ञानता की तरह दिखाया गया है। शी अननोइंगली, न अनजाने में मैरिज हर ओन सन, इन्होंने क्या करा था, अनजाने में अपने ही बेटे से शादी कर ली जिसका नाम था Oedipus. Due to the curse that was predicted for Laius family, एक भविष्यवाणी के कारण जो इनके, एक भवि-, अभिशाप के कारण जो इनके फैमिली, जो लायस की फैमिली है उनके लिए की गई थी, एक भविष्यवाणी अभिशाप दिया गया था इनको, ठीक है। उसी के चलते इन्होंने अपने बेटे अन-, अनजाने में अपने बेटे से शादी कर ली थी। नेक्स्ट हेडिंग है हमारी डाउट ऑन प्रोफेसी। इनको डाउट प्रोफेसी मतलब होता है भविष्यवाणी, ठीक है। डाउट मतलब संदेह रहता था भविष्यवाणी पे, ये मानती थी कि भविष्यवाणी सच नहीं होती है, इनको नहीं बिलीव था, ठीक है। Jocasta initially sceptical of prophecies and tries to the reassure Oedipus that prophecies are unreliable. जो जोकास्ता थी वो क्या करती थी, शुरू में इनिशियली स्पेक्टिकल उलझन में थी, ठीक है, भविष्यवाणियों के उलझन में थी। And tries to reassures, reassures मतलब, अ, ओडिपस से कहती थी कि दैट प्रोफेसीज जो भविष्यवाणी होती हैं वो रियल नहीं होती हैं, ठीक है। शी वांट्स, क्योंकि वो चाहती थी to dispel his fear of fulfilling the prophecy that he will kill his father and marry his mother. वो च-, इसलिए ऐसा बोलती थी क्योंकि वो चाहती थी कि ओडिपस, अ, इस डर से दूर हो जाए कि वो, अ, जो प्रोफेसी है, भविष्यवाणी हुई है उसके फैमिली के लिए कि वो अपने ही पिता को मारेगा और अपनी ही माता का, माता से शादी करेगा। इस डर, इस डर को दूर करने के लिए वो ये कहती थी कि, अ, ओडिपस से कहती थी कि जो भविष्यवाणी होती है वो सच नहीं होती हैं।
अगर आपकी ये नहीं समझ में आ रहा तो प्लीज़ आपसे फिर से रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि समरी वाली वीडियो ज़रूर देखें, तब आपके अच्छे से समझ में आएगी ये स्टोरी, ठीक है। कॉन्फ्लिक्ट एंड डिस्पेयर ज़्यादा टाइम की नहीं होती हैं समरी वाली वीडियो, पाँच छः मिनट में समझा दिया जाता है, पर वो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहती हैं, इसलिए समरी के बिना आप किसी चैप्टर के क्वेश्चंस ना पढ़ा करें, ठीक। तो नेक्स्ट हेडिंग है हमारी कॉन्फ्लिक्ट एंड डिस्पेयर, ठीक है, निराशा, संघर्ष और निराशा। एज द प्ले अनफोल्ड, जैसे जैसे प्ले अनफोल्ड होता है, कहानी आगे बढ़ती है, Jocasta's character is consumed by internal conflict. Jocasta का जो करेक्टर है वो अपने अंदरूनी संघर्ष की ओर बढ़ने लगता है। एंड डिस्पेयर, कॉन्फ्लिक्ट मतलब निराशा, अंदरूनी निराशा की तरफ बढ़ने लगता है। As she slowly begins to piece together the truth of Oedipus origins, जब वो हल्के हल्के क्या करती हैं, पीस जो टुकड़े हैं ओडिपस की ऑर्गिन के, जब ओडिपस ऑर्गिन यानी उसके जन्म की सच्चाई सामने आने लगती है, उसके जन्म की, उसके ऑर्गिन की सच्चाई सामने आने लगती है, तो जोकास्ता जो है वो अपने अंदरूनी संघर्ष और डिस्पेयर मतलब निराशा में चली जाती है, ठीक है, जब उसकी सच्चाई के टुकड़े जुड़ने लगते हैं, ओडिपस के ऑर्गिन की सच्चाई के टुकड़े, ठीक है। नेक्स्ट है हमारी heading suicide. In a tragic turn of events, घटनाओं के जो दुखद मोड़ आता है, तब Jocasta is unable to bear the horrifying truth, तो वो हॉरिफाइंग मतलब खतरनाक सच्चाई को आ, सुन नहीं पाती हैं, and takes her own life, और अपनी जान ले ले लेती जान ले लेती हैं। A powerful symbol of her ultimate despair and inability to deal with the unfolding tragedy. तो इनका ये जो सुसाइड करना है वो एक पावरफुल सिंबल है, ठीक है, किस चीज़ का, इनकी अल्टीमेट डिस्पेयर, निराशा का इनकी, और inability to deal with the unfolding tragedy, और वो मतलब इनेबिलिटी दिखाती हैं, मतलब कि वो दुखद कहानी को सहन नहीं कर पाई और उन्होंने सुसाइड कर ली, ठीक है। नेक्स्ट हेडिंग है हमारी fate and free will. Fate मतलब होता है भाग्य और स्वयं की इच्छा, ठीक है। Jocasta's character also represent the theme of fate and fate versus free will. जो जोकास्ता का करेक्टर है वो किस थीम को दिखाता है, fate fate versus free will को दिखाता है, मतलब जो हम खुद करना चाहते हैं और जो भाग्य हमारे साथ करता है, इस चीज़ को इसका इनका करेक्टर दिखाता है। She and Laius, she she मतलब जोकास्ता और लायस जो राजा थे, मतलब इनके हस्बैंड, अटेम्प्टेड टू डिफी, उन्होंने डिफी उन्होंने क्या करा, the prophecy जो बाय अबेंडिंग देयर सन, उन्होंने जो प्रोफेसी भविष्यवाणी थी उसको टालने की कोशिश करी। किसके द्वारा? अपने सन को खुद से दूर करने के द्वारा। उन्होंने सोचा कि अगर हमारा सन हमसे दूर हो जाएगा, वो मर जाएगा, तो आगे चलकर वो अपने पिता को कैसे ही मारेगा। और भविष्यवाणी की गई थी कि वो आगे चलकर अपने पिता को मारेगा और अपनी माँ से शादी कर लेगा। तो उन्होंने अपने सन को दूर भेज दिया था खुद से, मतलब मार दिया था उसको, ठीक है। तो उसने सोच फिर पर भी बट देयर एक्शंस, पर इनके जो एक्शंस थे इन inadvertently set the prophecy in motion. पर क्या हुआ कि भविष्यवाणी को मोशन में ला गए। इनके एक्शन जो थे अनजाने में ही भविष्यवाणी को गति प्रदान की। मतलब जो भविष्यवाणी हुई थी कि ये अपनी माँ को, माँ से शादी करेगा, तो वो सच हो गई आगे चलकर। नेक्स्ट है हेडिंग हमारी सिंबल ऑफ ट्रेजेडी। ये जो है प्रतीक है, दुखद कहानी का प्रतीक है, जो जोकास्ता का करेक्टर है। Jocasta serves as a central figure in the tragic narrative of the play. जो सेंट्रल फिगर मतलब एक केंद्रीय फिगर की तरह दिखाया गया है ट्रेजिक, इस ट्रेजिक में, ठीक है। इन्हें हर करेक्टर्स इग्नोरेंस, इनके करेक्टर की अज्ञानता, eternal turmoil and ultimate death contributed, turmoil मतलब उथल पथल, उथल पुथल, and ultimate death contributed to the overall theme of tragedy in Oedipus Rex. जो थीम है ट्रेजेडी, जो थीम है ओडिपस रेक्स की, उसको उसमें बहुत ज़्यादा रोल रहा है इनका, ठीक है। नेक्स्ट हेडिंग है हमारी कंक्लूजन यानी निष्कर्ष। Thus Jocasta is a character who a profound transformation from a confident queen to a tragic figure. Jocasta का जो करेक्टर है वो एक कॉन्फिडेंट क्वीन से, मतलब जो जिस क्वीन को कॉन्फिडेंट था वहाँ से लेकर उसको ट्रेजिक फिगर के रूप में दिखाया गया है, ठीक है। लास्ट में आते आते उसका जो करेक्टर था वो ट्रेजिक फिगर का रूप ले लेता है, ठीक है, दुखद, दुखद स्त्री का, दुख से भरी स्त्री का रूप ले लेता है। The story of her character is linked to the theme of fate. जो इनका करेक्टर है वो किससे जुड़ा है? थीम ऑफ फेट, भाग्य की जो थीम है उससे जुड़ा है। फ्री विल मतलब अपनी इच्छा की जो थीम होती है उससे। And the harsh nature of tragedy in Greek drama, nature tragedy मतलब दुखद कहानी के हार्श नेचर से जुड़ा है इनका करेक्टर, ठीक है। तो ये हमारा ये वाला क्वेश्चन भी हो गया कंप्लीट। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और इस चैप्टर का जो एक क्वेश्चन है ओडिपस रेक्स का करेक्टर लिखिए as a tragedy, tragic hero की तरह, दुखद, दुखद हीरो की तरह इनका करेक्टर लिखना है ओडिपस रेक्स का, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, और आ भी चुका है कई बार।
तो अब हम अगला नेक्स्ट क्वेश्चन वही होगा हमारा। तो ये हमारा question, how far does Oedipus fulfil qualities of an ideal Adarsh tragic hero. Discuss करना है हमें कि ओडिपस कैसे फुलफिल करता है अपनी क्वालिटीज़ को, ट्रेजिक हीरो की क्वालिटीज़ को फुलफिल कैसे करता है वो। ट्रेजेडी की हीरो मतलब एक दुख से भरा हीरो, ठीक है, आदर्श दुख से भरा हीरो जो उसकी क्वालिटीज़ होती हैं उसको कैसे फुलफिल करता है ओडिपस, ठीक है। Comment on the significance of the title of the play, जो टाइटल है ओडिपस रेक्स उसको महत्वपूर्णता बताना है हमें इसमें, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा explain why Oedipus is the tragic hero in the play Oedipus Rex. Oedipus Rex में जो ओडिपस है वो ट्रेजिक हीरो, दुखद हीरो क्यों है, ठीक है, इसको एक्सप्लेन करना है। तो इन तीनों आंसर मतलब इन तीनों क्वेश्चन के आंसर ये रहे। तो ये पढ़ लेते हैं हम। स्फोकल्स, स्फोकल जो राइटर हैं हमारे ओडिपस रेक्स के, Sophocles Oedipus Rex is a classical tragedy. जो स्फोकल की ओडिपस रेक्स है वो एक क्लासिकल ट्रेजेडी है, दुखद कहानी है। According to, according to Aristotle, Aristotle के अनुसार the tragic hero has, has some important characteristics that Oedipus satisfy. कुछ करेक्टरिस्टिक्स हैं इंपॉर्टेंट और उन्हें ओडिपस जो है वो सेटिस्फाइज करता है, ठीक है। तो नेक्स्ट है हमारा अरिस्टोटल ने एक कॉन्सेप्ट दिया था, अरिस्टोटल ने, ठीक है, अरस्तु भी बोलते हैं हिंदी में इनको, ठीक है, जो ये लिखा है उसके हिसाब से इसको अरिस्टोटल ही पढ़ेंगे, ठीक है, वैसे तो अरस्तु ही बोलते हैं। तो इनका एक कॉन्सेप्ट है आइडियल ट्रेजिक हीरो के बारे में, यानी आदर्श दुखद हीरो के बारे में, ठीक है, वो कॉन्सेप्ट क्या है वो देख लेते हैं। According to Aristotle, an ideal tragic hero ought to be a man of high status. जो अरिस्टोटल का कॉन्सेप्ट है उसके अनुसार जो एक आदर्श ट्रेजिक हीरो है वो क्या होना चाहिए, हम हाई स्टेटस का एक आदमी होना चाहिए, मैन ऑफ हाई स्टेटस होना चाहिए, ठीक है। He should neither be completely good nor completely evil, ना ही वो ज़्यादा बुरा होना चाहिए और ना ही वो ज़्यादा अच्छा होना चाहिए, ठीक है, ईविल मतलब बुरा। अकॉर्डिंग टू अरिस्टोटल, अरिस्टोटल के अनुसार tragic heroes are flawed individual who commit without evil intent great great wrongs और injuries that ultimately lead to their misfortune. जो है ट्रेजिक हीरो जो होता है अरिस्टोटल के अनुसार एक ट्रेजिक हीरो एक इंडिविजुअल होता है, ठीक है, जो जिस जो उसका भाग्य जो है बिना वो बिना किसी बुरे इरादे के, evil intent, without evil intent मतलब वो बिना किसी बुरे इरादे के कुछ गलत कर बैठता है, ठीक है, जैसी ओडिपस ने अपनी माँ से शादी कर ली थी अनजाने में, वैसे ही, ठीक है, और जो आगे चलकर उसके मिसफॉर्च्यून दिखाते हैं, ठीक है, उसका बुरा भाग्य दिखाते हैं।
नेक्स्ट पैरा है हमारा, let us examine how far does Oedipus fulfil qualities of an ideal tragic hero. कितना गहरा उतरता है ओडिपस, फुलफिल कितनी फुलफिल करता है क्वालिटीज को, एक ट्रेजिक आदर्श ट्रेजिक हीरो की क्वालिटीज को कितना भरता है जो ओडिपस का करेक्टर है। तो ये देख लेते हैं हम। तो फर्स्ट हेडिंग है हमारी a man of high status, high high status. तो अरिस्टोटल ने बताया है कि जो, जो ओडिपस होता है वो अगर ट्रेजिक हीरो जो होता है उसका जो है वो a man of high status होता है, तो ओडिपस भी जो है उसका स्टेटस काफ़ी हाई है, ठीक है। As per Aristotle demand, Aristotle की डिमांड के अनुसार Oedipus is a man of high status. जो ओडिपस है वो एक आदमी है हाई स्टेटस का, ठीक है, उच्च स्टेटस का। He is son of king Laius, वो एक राजा का बेटा है, ठीक है, राजा का बेटा है तो जाहिर सी बात है हाई स्टेटस होगा। King of Laius and the queen of Jocasta. Oedipus is an intelligent man, और साथ ही साथ वो समझदार भी है, ठीक है, इंटेलिजेंट भी है। He solve the riddle of Sphinx, और वो क्या करता है, स्फिंक्स का जो पहेली है वो सॉल्व करता है। And marry with queen Jocasta, और उसके बाद जब वो सेव कर लेता है, थेबस सिटी को बचा लेता है, तो वो जोकास्ता से शादी कर लेता है। And becomes the king of Thebes, और थेबस सिटी का राजा बन जाता है। Such a man can never be called a man of ordinary rank. जो इस टाइप का आदमी को हम, अ, आम, आम रैंक के, मतलब आम रैंक का नहीं बोल सकते, ठीक है। Certainly he is a man of high status, ये मैं एक आदमी, ये हाई स्टेटस का आदमी हुआ, ठीक है, man of high status. Next है हमारा neither completely good nor completely evil, ठीक है, ना ही ज़्यादा अच्छा और ना ही ज़्यादा बुरा। अकॉर्डिंग टू अरिस्टोटल, अरिस्टोटल के अनुसार the ideal tragic hero has this qualities, एक आइडियल ट्रेजिक हीरो के पास इस टाइप की क्वालिटीज होती हैं। Oedipus is not a, Oedipus is not a perfect person, एक परफेक्ट पर्सन नहीं था ओडिपस, ठीक है। ही हैज हिज फॉल्ट, इसकी बहुत, अ, कमियां थी। ही इज फास्टर, ये बहुत तेज था। In his judgement and very proud of his intelligence. जो ओडिपस था वो बहुत जल्दी किसी भी इंसान को जज कर लेता था, ठीक है, और क्या था वो अपने इंटेलिजेंस पर बहुत गर्व महसूस करता था, ठीक है, वो बहुत गर्व दिखाता था, घमंड दिखाता था अपने समझदारी पर। He soon becomes angry at Thyrsis, a blind prophet. जो ब्लाइंड प्रॉफेट था थ्राइसिस, उसके ऊपर वो बहुत जल्दी गुस्सा हो जाता है। Because he feels that Thyestes conspired against him. वो ये समझता है कि जो थ्राइसिस है वो उसके लिए साजिश रच रहा है, ठीक है, इसलिए वो उस पर गुस्सा हो जाता है। Even his behaviour with Creon is not acceptable.
क्रियोन कौन है? His brother in law. Creon his brother in law है ओडिपस का, और जो ओडिपस का बिहेवियर था क्रियोन के साथ वो एक्सेप्टेबल नहीं है, बहुत बुरा बिहेव किया, किया था ओडिपस ने क्रियोन के साथ। देयरफॉर, इसलिए Oedipus is neither completely good nor completely evil, इसलिए जो ओडिपस है ना ज़्यादा अच्छा है और ना ही ज़्यादा बुरा है। नेक्स्ट हमारी हेडिंग है द इरोनी। द इरोनी मतलब होती है एक विडंबना, ठीक है, विडंबना होती है, ठीक है। Oedipus is an excellent king who wishes welfare of the whole state. वो एक बहुत अच्छा राजा है और वो पूरी मतलब पूरे स्टेट के लिए एक, अ, बहुत मतलब विशेष करता है, अच्छाई का विशेष करता है, welfare of the whole state, भलाई के बारे में सोचता है पूरे स्टेट के, ठीक है। In his dealing with common people, जब वो आम लोगों से मिलता है, his display his honesty, तो वो अपनी ईमानदारी को दर्शाता है। पीपल लव हिम, लोग उसको पसंद करते हैं और उससे प्यार करते हैं। He does not disappointed anybody, वो किसी को भी डिसअपॉइंटेड नहीं करता है, निराश नहीं करता है। इट इज द इरोनी, ये एक इरोनी है, that he is regarded as the worst man in the state, उसको फिर भी, उसको फिर भी बुरे आदमी की तरह माना गया स्टेट के, ठीक है। Because he guilty of incest and murder of father also, जो वो मतलब वो अनाचार का दोषी है, गिल्टी ऑफ इंसेस्ट और पिता का खून है, ठीक है, मदर ऑफ मर्डर ऑफ फादर, ठीक है, पिता का खूनी है। He has not done it knowingly, पर ये वो जानबूझकर नहीं करता है। But both the sins are underable, unpardonable, मतलब अनपार्डनेबल मतलब माफी लायक नहीं है, दोनों ही जो उसके अपराध हैं वो माफी लायक नहीं है, ठीक है, अनपार्डनेबल। नेक्स्ट हेडिंग है हमारी अ ट्रेजिक फिगर। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, ठीक है, most most important. A tragic figure, एक दुखद चित्र के रूप में, ठीक है, एक दुखी आदमी के रूप में। Oedipus is a tragic figure, Oedipus एक ट्रेजिक फिगर है। If Oedipus had not discovered that he was kill of his father and husband of his mother, अगर वो इस सच्चाई को नहीं खोजता कि उसने अपने पिता का खून करा है और अपनी माँ से शादी करी है, there would have not been any tragedy, तो कोई भी ट्रेजेडी नहीं बनती, मतलब एक दुखद कहानी नहीं बनती। ट्रेजेडी इज नॉट आ, ये डबल रिपीट हो गया, सॉरी सॉरी, नेक्स्ट नॉट है, नॉट बिन एनी ट्रेजेडी। अगला पेज ये गलत प्रिंट हो गया, डबल डबल, हाँ। Because of, Would, would have not been any tragedy, कोई दुखद कहानी नहीं बनती। बिकॉज ऑफ दिस डिस्कवरी, मतलब जो उन्होंने डिस्कवर करा कि मैंने अपने पिता का खून करा है, इस बात को खोजा और अपनी माँ से शादी करी, उसके कारण क्या हुआ, जोकास्ता किल्स हरसेल्फ, जोकास्ता ने अपनी जान दे दी। एंड ओडिपस ब्लाइंड्स हिमसेल्फ, और ओडिपस ने खुद को अंधा कर लिया सजा देने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट है हमारी लास्ट हेडिंग है conclusion. Oedipus is a character who undergoes a profound transformation from a confident king to a tragic figure. जो ओडिपस है वो एक, अ, परफॉर्म करता है एक करेक्टर को जो कॉन्फिडेंट किंग से, अ, ट्रेजिक फिगर की ओर, अ, मतलब मोड़ ले लेता है, ठीक है, ट्रांसफर हो जाता है। Oedipus in the play shows both heroic and villainous qualities. जो ओडिपस है वो जो कहानी में दोनों टाइप के रोल निभाता है, हीरो की तरह भी और विलियन की तरह, विलन की तरह भी, ठीक है। He is a man of high status, ये एक उच्च स्टेटस का मैन है। Oedipus is a tragic figure, ये ट्रेजिक फिगर है। He is neither completely good and not completely evil, ना ही ये ज़्यादा बुरा है और ना ही ज़्यादा ये अच्छा है, ठीक है। तो ये हमारा ये मोस्ट इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन था जो कि कंप्लीट होता है। नेक्स्ट हमारा द एज ऑफ चौसर है, ये आपको पीडीएफ में मिल जाएगा, अभी इस वीडियो में नहीं कंप्लीट करवा सकती हूँ। इसके अलावा मैं एक और क्वेश्चन करवा देती हूँ जिसमें सिंपल ओडिपस जो है उसका करेक्टर लिखना है। ये तो एक करेक्टर था एक ट्रेजिक हीरो की तरह, पर जो अब ये क्वेश्चन है उसमें ओडिपस का करेक्टर लिखना है सिंपल तरीके से, ठीक है, एक आम आदमी की तरह करेक्टर लिखना है, ना कि ट्रेजिक हीरो की तरह, ठीक है। वो अरिस्टोटल का कॉन्सेप्ट था ट्रेजिक हीरो वाला, तो वो उसको हमने उसमें कंप्लीट कर लिया। इसमें सिर्फ हमें सिंपल तरीके से ओडिपस का करेक्टर स्केच लिखना है। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पर जो ओडिपस रेक्स का करेक्टर स्केच ट्रेजिक हीरो की तरह है वो वाला ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, पर इसको भी पढ़ लेना, ईजी लैंग्वेज में लिखा है, अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो देख लेते हैं अब हम इसको। तो क्वेश्चन है हमारा, write the character sketch of Oedipus. Oedipus का करेक्टर स्केच लिखिए। Character sketch of Oedipus, headings डालेंगे अच्छे से, तो हम देख लेते हैं अब इसको। Oedipus is the main character of the play. Oedipus जो है मेन करेक्टर है प्ले का, जो ओडिपस रेक्स प्ले है उसका मेन करेक्टर है। Oedipus was the king of Thebes. Oedipus कौन है? थेबस जो सिटी है उसका राजा है। He saved the city of Thebes from Sphinx and destroy the monster. जो ओडिपस है उन्होंने क्या करा था, थेबस सिटी को बचाया था, किससे? स्फिंक्स से, और मॉन्स्टर का अंत किया था। Then the people who of Thebes accepted him as their king. उसके बाद जो थेबस के लोग थे उन्होंने ओडिपस को एक राजा के रूप में एक्सेप्ट कर लिया था।
When he came to know the reason of spreading plague in Thebes, जब ओडिपस को इस बात का पता चला कि स्प्रेडिंग जो प्लग फैल रहा था उसकी थेबस सिटी में, उसका रीज़न जब पता चला तो उसने अपने ही सेट हिज माइंड, उसने अपने दिमाग को सेट किया to search the murderer of the king Laius. उस मतलब जो, अ, हमारा बीमारी थेबस जो सिटी थी उसमें बीमारी फैल रही थी, ठीक है, बहुत भयंकर, तो उसके पीछे का कारण जानने का उसने सोचा। ओडिपस वो राजा था तो उसका ये जिम्मेदारी बनता है कि वो थेबस सिटी की प्रॉब्लम को दूर करे, तो उसने, उसने खोजा कि उसका रीज़न क्या है। तो एक उसे पता चला कि जो पुराने राजा थे सिटी के, उनका खून हुआ था और जिसने उनका खून किया था वही उसी के वजह से उसको सज़ा नहीं मिल पाई है, तो उसी के वजह से ये बीमारी फैल रही है इस सिटी में, ठीक है। तो spreading plague in Thebes, he set his mind to search the murderer of the king Laius. तो उन्होंने अपना माइंड सेट कर लिया कि वो जो किंग लायस, जो पुराने किंग थे थेबस सिटी के, उनके मर्डरर, उनके खूनी को वो ढूंढ के रहेंगे। एंड पनिश्ड हिम, और उसे सजा देंगे। But at the last he comes to know, पर उसको अंत में पता चला कि that he is himself is murderer of king Laius. उनको अंत में ये पता चला कि वो खुद ही किंग लायस के मर्डरर हैं। King Laius and Jocasta are his parents. जो किंग लायस हैं और जोकास्ता है वो उनके पेरेंट्स हैं, मतलब माता पिता हैं। His wife his his biological mother, जो उनकी बीवी है वो उनकी बायोलॉजिकल माँ है। When he comes to know the truth, जब उनको इस सच्चाई का पता चलता है, ही पनिश्ड हिमसेल्फ, वो अब खुद को सजा देते, सजा देते हैं। And plucks out of his eyes, और अपनी आँखों को निकाल लेते हैं, ठीक है, अपने आँखों को फोड़ लेते हैं जब उनको इस बात की सच्चाई पता चलती है। तो अब हम इनके कुछ मेन मेन क्वालिटीज़ देख लेते हैं ओडिपस रेक्स की। नेक्स्ट हेडिंग है हमारी as a king. Oedipus is the king of Thebes city, मतलब एक किंग की तरह उसका क्या रोल रहा है, ठीक है। Oedipus is the king of Thebes city, Thebes city का राजा था Oedipus. Oedipus is an excellent king who wishes welfare of the whole state, जो वो विश करता था एक अच्छा, मतलब वोल स्टेट के लिए एक अच्छाई की विश करता था, ठीक है। वेलफेयर मतलब अच्छी चीज़ का विश करता था कि उसकी जो, अ, पूरा, अ, जो थेबस राजा है वो खुश रहे। In his, in his dealing with common people, जब वो कॉमन पीपल मतलब आम लोगों से मिलता था, ही डिस्प्ले हिज ऑनेस्टी, अपनी ऑनेस्टी को दिखाता था। पीपल लव हिम, लोग उससे प्यार करते थे। He save the city of Thebes from Sphinx, और जो ओडिपस है उन्होंने क्या करा था, थेबस सिटी को बचाया था स्फिंक्स थे। एंड डिस्ट्रॉय द मॉन्स्टर, और मॉन्स्टर का अंत किया था, ठीक है।
Oedipus does everything for his city और to get rid from the spreading plague. जो uh, बीमारी फैली हुई थी उसको दूर करने के लिए ओडिपस ने सब कुछ किया, ठीक है। एवरीथिंग मतलब सब कुछ किया ओडिपस ने उसको दूर करने के लिए। नेक्स्ट है हमारा heading as a family member. वो फैमिली मेंबर की तरह कैसा था Oedipus. Oedipus has a great respect for his family. Oedipus बहुत ज़्यादा इज्जत करता था अपनी फैमिली की। He is always ready to sacrifice himself. वो खुद को ब-, खुद को बलिदान दे, मतलब खुद का बलिदान देने के लिए भी तैयार रहता था। Well being of his family, अपनी फैमिली के अच्छे के लिए वो खुद को बलिदान देने के लिए भी रेडी रहता था। He is a good son, वो एक अच्छा बेटा था। गुड हस्बैंड, वो एक अच्छा पति था। एंड अ गुड फादर, वो एक अच्छा पिता था। He loves his family very much, वो अपनी फैमिली से बहुत प्यार करता था। नेक्स्ट है हेडिंग है हमारी एंड एन इंटेलिजेंट मैन, मतलब एक इंटेलिजेंट बुद्धिमान आदमी की तरह उसका करेक्टर कैसा था। Oedipus is an intelligent man, वो एक बहुत समझदार आदमी था। He has solved the riddle of Sphinx and marry with Queen Jocasta. उसने जो रिडल था स्फिंक्स था मॉन्स्टर, उसका अंत किया, उसको सॉल्व किया। जो पहली थी स्फिंक्स की उसको सॉल्व किया। हु इज बायोलॉजिकल मदर, और अपनी मतलब जो जोकास्ता है उससे शादी की, जो अन-, जो उसकी बायोलॉजिकल मदर थी, अनजाने में उसने शादी की, ठीक है। And becomes the king of the Thebes, और वो थेबस सिटी का राजा बन गया, ठीक है। He is also very proud of his intelligence, और उसको अपनी बुद्धिमत्ता पर गर्व था, ठीक है, बुद्धि पर बहुत ज़्यादा गर्व था। नेक्स्ट हेडिंग है हमारी एज अ ट्रेजिक हीरो, एक ट्रेजिक हीरो की तरह कैसा था, ठीक है, दुखद हीरो की तरह वो क्या था, कैसा था। Oedipus is a tragic figure, Oedipus एक ट्रेजिक फिगर है। If Oedipus has not discover that he was killer of his father and husband of his mother, अगर डिस्कवर मतलब खोज करना, अगर ये खोज नहीं करता था ओडिपस की उसके पिता मतलब अपने पिता को उसने खुद ही मारा है और अपनी माँ से शादी की है, तो there would have not had been any tragedy, तो कोई भी दुखद कहानी नहीं बनती। बिकॉज ऑफ हिज डिस्कवर, इसकी ओडिपस के खोजने के वजह से ही जोकास्टा किल्स हरसेल्फ, जोकास्टा ने अपनी, अपने आप को मार लिया। एंड ओडिपस ब्लाइंड हिमसेल्फ, और ओडिपस ने खुद को अंधा कर लिया। Oedipus is victim of destiny. Oedipus blinds himself, uh, to live in atmo-, utmost miseries after punishment. अब उसने खुद को पनिश्ड करने के लिए उसने खुद को अंधा कर लिया, ठीक है। It is a mark of his sto-, strong will power that makes him superior to others. जो इसने खुद को पनिशमेंट किया है वो एक सुपीरियर पावर को दिखाता है जो लोगों से और आम लोगों से उसको अलग करती है, ठीक है। खुद को अंधा कर लिया उसने, एक आसान काम थोड़ी ना है खुद को पनिश करना है ना, तो वो, उम, स्ट्रॉन्ग सुपीरियर पावर को दिखाता है ओडिपस की ये चीज़, ठीक है, कि खुद को पनिशमेंट करना। नेक्स्ट हेडिंग है हमारी as a person.
एक हाँ, इंसान की तरह वो कैसा था। Oedipus is not a perfect person, Oedipus एक परफेक्ट पर्सन नहीं था। He has his faults, उसके अंदर कमियाँ थी। He has faster in the his judgement, वो बहुत जल्दी किसी को भी जज कर लेता था। And very proud of his intelligence, और उसे अपनी बुद्धि पर घमंड भी था, ठीक है। He soon becomes angry at Thyrsis, a blind prophet, जो एक ब्लाइंड प्रॉफेट पुजारी था थ्राइसिस, उसके ऊपर बहुत एंग्री हो गया था जो ओडिपस था। Because he feels that Thyestes conspired against him, उसको लगा था कि जो थ्राइसिस है वो उसके खिलाफ साजिश रच रहा है, इसलिए वो बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गया था, उससे बहुत जल्दी गुस्सा हो गया था, ठीक है। उसने बहुत जल्दी जज कर लिया था थ्राइसिस को। Even his behaviour with Creon, जो Creon is not acceptable, Creon जो उसका ब्रदर इन लॉ था उसके साथ जो उसका बिहेवियर था वो भी अच्छा नहीं था, ठीक है। देयरफॉर, ये जो पेंसिल से लिखा है वो लिखना है, ठीक है। Therefore Oedipus is neither good nor completely evil, ठीक है। जो ओडिपस ना ज़्यादा अच्छा इंसान था और ना ही ज़्यादा बुरा इंसान था, ठीक है। नेक्स्ट हेडिंग देख लेते हैं हम, लास्ट हेडिंग है ये निष्कर्ष है हमारा, कॉन्क्लूजन, ये लिखना बहुत ज़रूरी होता है। Thus Oedipus is a character who undergoes a profound transformation from a confident king to a tragic figure. जो ओडिपस का करेक्टर है वो किसकी ओर ट्रांसफर होता है, एक कॉन्फिडेंट किंग से एक ट्रेजिक फिगर की ओर बदलता है। The story of his character is linked to the theme of fate. जो इसकी स्टोरी है वो भाग्य की थीम से क-, मतलब लिंक है, जुड़ी हुई है। फ्री विल मतलब मन की इच्छा से जुड़ी हुई है। And the harsh nature of tragedy in Greek Greek drama, tragedy के एक हार्श नेचर को दिखाया गया है करेक्टर के द्वारा ओडिपस के। Oedipus is the protagonist of the play, जो ओडिपस है वो प्ले का हीरो है, मेन करेक्टर है। He is well known for his wit and expertise at solving puzzle, और वो अपनी बुद्धि के लिए बहुत जाना जाता था, पजल्स सॉल्व करता था, ठीक है। Oedipus is the play shows both heroic and villainous qualities, जो ओडिपस ने प्ले में शो की हैं, दिखाई हैं, हीरो की भी क्वालिटी दिखाई गई है और विलेन की भी क्वालिटी दिखाई गई है। तो ये हमारा लास्ट क्वेश्चन था, और बाकी जो चौसर वाला क्वेश्चन है वो आपको पीडीएफ मिल जाएगी, उसमें पढ़ लीजिएगा आप, ठीक है। वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है इसलिए मैं एक्सप्लेन नहीं करूँगी, ठीक है। ये रहा चौसर वाला क्वेश्चन।
और जो इसका पीडीएफ है वो आपको इस टेलीग्राम ग्रुप पर मिल जाएगा, लर्न विद यूपी गर्ल, वहाँ पर आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। और जो तीन क्वेश्चंस करवा दिए हैं वो ज़रूर देख लें उसकी वीडियो। और इस टॉपिक से जो भी मतलब ये हर कोई देख सकता है, जिसके कोर्स में भी ये टॉपिक्स हैं ना, ये उनसे रिलेटेड कोई भी इस वीडियो को देख सकता है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो और वीडियो अगर हेल्पफुल रही हो थोड़ी भी तो वीडियो को लाइक कर दिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दिएगा। Thank you for watching.